मौसम बदलने के साथ साथ लोगों में साइनेस की समस्या बढ़ने लगती है साइनेस की समस्या में अधिकतर लोग दवा का सेवन करते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि साइनेस पर घरलू उपचार भी कारगार साबित होती है आई आपको बताते हैं कुछ ऐसे घरेलू उपचार के बारे में जिसे साइनस से आपको जल्दी रहत मिलेगी साइनस नाख संबंधी रोग है जिसके कारण सिर्फ वैक्ति को सास लेने में परिशानी होती है बलकि चहरे की मांस फेश्यों में भी दर्ध शुरू हो जाता है साइनस कई कारण से हो सकते हैं जैसे वैक्तिडिया, फंगस, इंफेक्शन एलर्जी, नाख की हड़ी बढ़ना और अस्तमा इस समस्या का इलाज डॉक्टर की देख रेक में तो किया जा सकता है लेकिन घरेलू उपचार से भी समस्या से निजात पा सकते हैं इसके लिए आप गरम पानी में दो गूंद पेपर मिंट का तेल या यूके लिप्टस का तेल डाल कर उसका भाप ले इससे आपकी साइनस की सूजन फौरण कम हो जाएगी दूद में हल्दी डाल कर पीने से आपके शरीर की प्रतिरोधक शमता बढ़ेगी और इंफेक्शन खतम होने में आसानी होगी साइनस से परेशान लोगों का अनुवव है कि दवाव और सरजरी के लावा एक और तरीका है जो बहुत प्रभावशाली रहा है वो है योग का योग से भी आप साइनस की समस्या से निजात पा सकते हैं साइनस की समस्या से चुटकारा पाने के लिए जीरा और काले मिर्च के मिर्शन का उपयोग करे इसके लिए आपको चाहिए एक चमच जीरा, चार से पांच काले मिर्च और एक चमच शहद जीरा और चार पांच काले मिर्च लेकर इसको धीमी आज़ पर सेक ले इसके बाद दोनों चीजों को पीस ले पीसे हुए चुरन में एक चमच शहद मिलाए इस मिश्रन का सेवन आप दिन में दो बार करे इससे आपको रहत मिलेगी साइनस के दौरान कुछ बाते का जरूर ख्याल रखना जरूरी है जहां तक संभव हो गुनवोना पानी का सेवन करे इससे आपको साइनस की समस्या से रहत मिलेगी हेल्थ लाइफ की डेपोर्ट